Hey my dear students, welcome to my channel StudyNate तो आज के इस पूपर वीडियो के खत्म होने के बाद आपको बहुत साई चीजे पता चलें जैसे कि force क्या होता है, साथ में force, pressure and area इन तीनों के बीच में क्या difference है और कैसे इन तीनों का use हम अपने daily life में देख सकते हैं है ना, तो देखो, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह force क्या होता है जैसे बीटा देखो, हमने इतने बड़े board पे हमने क्या किया, pressure लगाया ठीक है, pressure लगाया, तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि अगर हम इस board को ऐसे धक्का मार रहे है तो जब भी हम किसी चीज को पकड़ के खीशते हैं, या जब भी हम किसी चीज को धक्का मारते हैं, push करते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, एक force create होता है, ठीक है, उसी को हम कहते हैं force तो इसलिए इसका जो definition हो जागा, वो normal जो आपने बढ़ रखा है अब next area तो आपको पता है, कोई particular जगा, जब हम उसको ले लेते हैं, that is called area तो सबसे important चीज जो है, वो आज हम ये देखेंगे, कि ये pressure क्या होता है और कैसे ये pressure इन तीनों से related है, तो pressure का एक, सबसे पहले मैं definition लिख देता हूँ force per unit area, area is called pressure तो according to the definition, हम यहाँ पर क्या देखेंगे, हम देखेंगे, यहाँ पर हम pressure लिख देंगे और इसके बाद equal to करके हम लिखेंगे force, और फिर यहाँ पर हम लगा देंगे अपना area तो इसका मतलब हमने क्या देखा, कि pressure is equal to force per unit area तो यहाँ से हम दो चीजे derive करते हैं, that is सबसे पहला चीज, कि pressure is directly proportional to force और इसका मतलब क्या होता है, जड़ा इसको हम लोग गौर से समझते हैं, कि जितना हम force को बढ़ाएंगे, हमारा pressure किसी चीज पे उतना ही बढ़ जाएगा और जितना हम force को घटाएंगे, उतना ही pressure हमारा घटने लगेगा लेकिन इसके opposite हम क्या देख रहे हैं, कि जितना हम किसी चीज के area को बढ़ाते हैं, उतना ही हमारा pressure क्या होता है, घट जाता है और जितना हम area को घटाएंगे, हमारा pressure उतना ही क्या होगा, बढ़ जाएगा समझ गए यहां तक, अब दूसरी बात जो है, वो हम लोग देखते हैं, कि pressure का SI unit क्या होता है, फिर हम लोग डेली application में भी समझेंगे कि इसका हम use कहां पे करते हैं, बने रहना, देखो प्रेशर का SI unit होता है, पासकल, अपको ध्यान रखना है, ठीक है, पासकल, जिसको हम PA से भी denote करते हैं, यह मैं लिख देता हूँ, SI unit ठीक है, और अगर मैं यहां पे force के SI unit निकालो, that is newton, और area के SI unit होता है, meter square तो हमारा प्रेशर का SI unit क्या हो जाएगा, newton पर meter square, चाहे तो हम इसको ऐसे लिखेंगे, या हम इसको लिख सकते हैं, newton meter to the power minus 2 समझ गए, अब देखो बेटा, यहां पे, मैं आपको real life example देखर समझाता हूँ, ज़रा गौर से देखना इस चीज को यह देखो, यह, प्रsheet न, यह पीन का जो अपर वाला पार्ट है, यह कितना ज्यादा नुकीला है और यह वाला पार्ट जो है, वो कितना ज्यादा blunt है, अब अगर मैं क्या करूंगा, इस पीन को लेकर, अगर मैं इस भूड पे इस तरीके से यानि इसके अपर वाले पार्ट से इसे पर प्रेशर लगाऊंगा ऐसे करके तो बताओं कि तो ये कितना प्रेशर एकजर्ट करेगा दूसरी बात अगर मैं इसको ऐसे उल्टा कर दूँ और फिर मैं इस board पर ऐसे इस पर एक force लगाओं तो आप ही पताओ कि कौन सा ऐसा part है इन दोनों का जो इस board पर ज़्यादा pressure create करेगा obviously हम देखेंगे बिटा कि उपर वाले का area बहुत कम है यह जब board को touch कर रहा है तो यह board के बहुत कम area को touch कर रहा है तब जब area कम होता है तो हमारा pressure क्या होता है बढ़ जाता है लेकिन इसी comparison में अगर इसमें मोटे वाले parts इस board को touch करता हूँ तो इस board की यह ज़्यादा वाले part को cover कर रहा है इसलिए जब area बढ़ गया तो pressure हमारा कम हो जाएगा इसलिए हम अपने daily life के example में देखते हैं कि अगर मैं एक knife लूँ अगर मैं दो knife आपके सामने लेता हूँ एक ऐसा knife जो बिल्कुल blunt हो है ना और एक ऐसा knife जो बिल्कुल sharp हो तो जो sharp वाला knife होता है वो बहुत जल्दी आपकी चीज़ों को काट देता है वेजटेवल्स को बहुत जल्दी काट देता है क्यों काट पाता है क्योंकि उसका area कम होता है इसलिए वो pressure ज्यादा लगाता है लेकिन इसके opposite अगर आप एक blunt knife ले लो उससे अब कोई चीज़ को काटने का परियास करो तो क्या होगा उससे क्या होगा उससे जल्दी बताओ उससे यह होगा कि वो चीज़ कटेगा ही नहीं और कटेगा भी तो बहुत गंदे तरीके से अगर मैं यहां पर इस board की बात करूँ ठीक है इस board को हमने कैसे है रहे hang किया हुआ मुँआ आपको समझाता हूँ इस पूरे board को one two three four five इस पूरे board को five nails के उपर ऐसे hang किया हुआ है ऐसे करके तो क्या होता बिटा अगर मान लो मैं एक दो तीन इन तीन nails को अगर मैं निखाल देता तो होता क्या गल्दी से बताओ तो आप देखो होता क्या कि इस board के सिर्फ दो ही part को इस दो nail के उपर adjust किया गया होता इससे होता क्या कि पूरे के पूरे इस board का जो pressure है वो इन दो nails के उपर आ जाता definitely बहुत कम area इस wall का ये touch कर रहा था तो pressure बढ़ जाता लेकिन हमने क्या किया इसको 3 nails के उपर और support दे दिया that means कि अब जो इसका pressure है वो equally 5 nails के उपर लग रहा है तो जब 5 nails के उपर लग रहा है तो definitely ये pressure कम लगा रहा होगा एक single nail पर इसलिए वो survive कर जाता है इसलिए अगर मालो मैं 2 pair से खड़ा हूँ ऐसे अगर मैं खड़ा हूँ 2 pair से ठीक है तो मैं ज़्यादा pressure लगा रहा हूँगा धरती पर या अगर मैं एक pair उठा दू तो obviously जब मैं 2 pair पर खड़ा हूँ तो मैं इस पूरे अर्थ का ज़्यादा पार्ट को टच कर रहा हूँ तो मैं pressure कम लगा रहा हूँगा लेकिन जैसे मैं एक pair को उठा दिया अब क्या हो गया कि मैं कम पार्ट को टच कर रहा हूँ एरिया कम ले रहा हूँ तो हमारा pressure क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा इसलिए कभी भी ऐसा कहा जाता है कि जब आप कोई swamp में फ़स जाओ किसी दलदल में फ़स जाओ तो कोसिस आपको ये करना है कि आपको उहाँ पे ऐसे छट पटाना नहीं है ठीक है आप अपने आपको निकालने का प्रियास वैसे मत करो आपको क्या करना है धीरे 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 ऐसे होते जाना है इससे होगा क्या कि आप ज़्यादा surface area को टच करोगे तो जैसे आप ज़्यादा area को टच करोगे आपका body pressure कम लगाएगा और आप नीचे नहीं जाओगे समझ दो इस बात को ये हमारे जो school के backs होते हैं उसके जो stripes होते हैं वो मोटे मोटे क्यों होते हैं ताकि ये जितना area बढ़ेगा दोनों soldiers पे जितना area हमारे ये ज़्यादा cover करेगा उतना ये pressure हमें कम लगा रहा होगा जितना ये पतले पतले होंगे इतना वो pressure ज़्यादा लगा रहा होगा तो बस इतना आपको ध्यान रखना है कि force, area and pressure इन तीनों में जो difference बोड़ाओ इन तीनों में जो relation है वो यही है pressure is equal to force by area यही वो relation है जिसमें हम ये सीखते हैं कि अगर हम area को कम करते हैं तो हमारा pressure बढ़ जाता है किसी चीज के area को अगर हम बढ़ा देते हैं तो हमारा pressure घट जाएगा इसके opposite अगर हम किसी चीज के force को अगर हम बहुत ज़रा बढ़ा रहे हैं मालों अगर हम भी 3 newton का force लगा रहे हैं फोर्स का लेकिन प्रेशर जो होता है वो इंडाइटली प्रोपोर्शनल होता है एरिया का तो आप अपने क्लास के आप जो भी इंसेर्टी के कोसें सोंगे आई होप कि आप सॉल्ब कर लोगे इस चोटे से कॉंसेप्ट से ऐसे आपको और कौन-कौन से वीडियो चाहिए आप एक वाचिंग स्टेडिनेट